Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष है, मेरी बहुत सारी प्यारी प्यारी बहनें हैं जिनका कमेंट आया था कि दीदी पीरियड में पूजा कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं और मैं बताती हूँ कि किस किस टाइप से आपकी साइकिल के अकॉर्डिंगली आप पूजा कैसे कर सकते थे। फर्स्टली अगर आपकी साइकिल कुछ ऐसी है कि आज या कल में आप फ्री हो जाते हैं तो नवरात्रि के प्रथम दिन आप काले तिल से स्नान करके पूजा को स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आपने व्रत का संकल्प ले लिया है, नवरात्रि का व्रत स्टार्ट कर दिया है, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें दिन अगर साइकिल आ जाती है तो फिर व्रत को ना तोड़ें, व्रत को कंटिन्यू रखें। पूजा पाठ, हवन, जप ऐसी किसी सामग्री में या पूजा की किसी प्रक्रिया में आप भाग ना लें। मानसिक पूजा करें, मानसिक रूप से जप करें, मानसिक रूप से भजन करें, मानसिक रूप से पाठ करें। ऐसे में माला का जप भी नहीं किया जाता, तो ध्यान रखिए। पीरियड आ रहा है या आ गया है, अब आप खाना पीना कैसे बनाएं? बिल्कुल बना सकते हैं। आप किचन में जाएं, खाना पीना बनाएं और उसके बाद गंगा जल के छींटे जो है वो पूरे खाने की भोजन सामग्री पर आप लगा दीजिए। उससे क्या होगा, भोजन की शुद्धि हो जाएगी और आपको दोष भी नहीं लगेगा। लेकिन ऐसी स्थिति में अगर आपके घर साधु आ जाते हैं, उनके लिए आपको भोजन बनाना है तो कोशिश करके अवॉइड करें, लेकिन फिर भी मजबूरी, अगर घर में आप सिंगल पर्सन हैं तो आप बना सकते हैं। बनाने के बाद जो है वो आप उस पर गंगा जल का छींटा लगा सकते हैं। उन्हें भोजन देने के बाद भगवान से स्वीकार कर सकते हैं कि प्रभु ऐसी स्थिति थी, साधु को भूखा भी नहीं भेजा जा सकता था, मजबूरी में मैंने भोजन बनाया, लेकिन उन्हें शुद्ध कर कर ही उन्हें दिया, ताकि ना उनका अपना धर्म जो है वो कहीं खंडित हो, ना आपकी भाव खंडित हो। दूसरी चीज़ क्या कि अगर आपने कर लिया हवन वाले दिन, अगर आपको पीरियड आ जाता है तब आप क्या करें? तो देखिए, पीरियड में पूजा पाठ नहीं की जाती है, तो आप हवन में सम्मिलित ना हो, दूर से बैठें और मानसिक आहुति दें। जब सब लोग बोले स्वाहा तो आप भी बोलिए स्वाहा, उससे बड़ा हवन और कोई हो ही नहीं सकता। मानसिक जप तो प्रभु को सीधा सीधा ही लगता है। मानसिक रूप से भजन, मानसिक रूप से भोजन, मानसिक रूप से प्रभु का भोग, मानसिक रूप से प्रभु की सेवा में बड़ा ही आनंद आता है। मानसिक रूप से भगवान को भोग कैसे लगाएं, मैंने वीडियो अपलोड किया है, आप चेक ज़रूर करिएगा। राधा कृष्ण जी के लिए मैंने खीर बना के मानसिक रूप से दिखाया है, बड़ा ही आनंद आता है, आप भी करके देख सकते हैं। कुछ लोगों का कमेंट आया था कि दीदी जैसे कि मैंने पीरियड मेरा आ गया, साइकिल मेरी आ गई और नवरात्रि से पहले ही मुझे पता चल गया, तो फिर देखिए व्रत रखने की ज़रूरत ही क्या है। ऐसा करके तो आप कहीं ना कहीं भगवान के साथ छल कर रहे हैं, तो छल मत करिए। जैसे कि कल नवरात्रि है और मुझे आज शाम को ही पीरियड आ गया तो मैं फिर व्रत क्यों रखूँगी? अगर मैं ऐसा करूँगी तो ये तो पाप है ना। भाई अगर किसी चीज़ की जानकारी नहीं है और पूजा शुरू कर दी है, वो चीज़ तब आ गई, तब तो वो नेचुरल है। लेकिन अगर हमें पहले ही पता है कि हाँ ये समस्या हमारे साथ है, फिर भी हम व्रत का संकल्प ले लें तो ये चीज़ गलत है, ये मत करिएगा। क्या नहीं करना है, अगर आपको नवरात्रि के एक दो दिन पहले आपकी साइकिल आ जाती है, तब फिर आप ऐसे में व्रत मत करिए, क्योंकि कहीं ना कहीं खुद के साथ छल नहीं करना चाहिए। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिनमें हम खुद को धोखा दे रहे होते हैं, तो खुद को धोखा मत दीजिए, प्रभु सब देख रहे होते हैं, कोई बात नहीं, पूजा पाठ करिए। अगर आप भक्ति से पूजा पाठ कर रहे हैं ना, तो वही बहुत भाव से हो जाता है, प्रभु उसी में खुश होते हैं। प्रभु की खुश होने की कोई सीमा नहीं है। वो उन्होंने अपनी खुशी को, देखिए इंसान ने तो अपनी खुशी को बांध रखा है, लेकिन प्रभु ने अपनी खुशी को, प्रेम को नहीं बांध रखा है, वो दोनों हाथों से देते हैं। तो पीरियड में आप इस तरीके से पूजा पाठ कर सकते हैं। अगर जैसे किसी की दो दिन तीन दिन की साइकिल होती है, बीच में आ गई और आप क्लियर हो गया, तो फिर आप स्नान करके सर वगैरह धो के दोबारा से अपना पूजा पाठ स्टार्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कुछ लोगों का मैं इसी में कमेंट कर देती हूँ, क्लियर कर देती हूँ, मैंने इसके पहले वीडियो में बता दिया था, फिर भी मैं इसमें बता दूँ कि देखिए एक प्रक्रिया होती है, बंगाल साइड ये लागू होती है, जो हमारे फ्रेंड्स बंगाल से कुछ लोग होंगे वो हो सकता बता दें, क्योंकि मुझे भी किसी से जानकारी ही हुई थी, मेरी एक फ्रेंड थी बंगाली, वो बता रही थी कि उनके यहाँ ये होता है कि जैसे कि उनकी साइकिल उसी दिन आ गई जिस दिन हवन है, तो वो नहा कर पूरा सर धुल कर और न्यू पैड या जो भी आप इस्तेमाल करते हैं इस्तेमाल कर कर हवन में बैठ जाते हैं। तो देखिए ये तो उनके यहाँ का चलन है, हमारे यहाँ इस टाइप का चलन नहीं, मैंने इस प्रक्रिया को कभी नहीं किया, तो मैं आपको भी नहीं कहूँगी कि आप करिए। अगर आपके यहाँ है कोई चलन तो आप अपने चलन के अनुसार कर सकते हैं, बट हमारे यहाँ ऐसा कोई चलन नहीं है। और मेरे गुरुजी खुद कहते हैं कि जब आपको पता है कि आप पूजा करने की स्थिति में नहीं है तो अपने आप को भी धोखा मत दीजिए और ईश्वर को भी धोखा मत दीजिए। पीरियड में आप भोजन पानी बना सकते हैं, लेकिन उस पर गंगा जल के छींटे लगा दीजिए, जिससे उसका शुद्धिकरण अपने आप हो जाएगा, आप परेशान मत हो। पीरियड आपका एक दो दिन पहले आ गया है, आपको पता है, तब फिर आप व्रत मत रहिए। अगर आपने व्रत शुरू कर लिया है, नवरात्रि के दो चार दिन बाद आ रहा है, तो आप पीरियड को कंटिन्यू तो रहेगा, आप व्रत को कंटिन्यू करिए, व्रत मत तोड़िए। लेकिन यह है कि आप पूजा नहीं कर सकते, साधना वैसे में नहीं कर सकते, शारीरिक साधना और पूजा नहीं कर सकते, मानसिक कर सकते हैं, उस पर किसी की कोई रोक टोक नहीं है। तो फ्रेंड्स, जो भी हमारी बहनें हैं या सहेलियां हैं, दोस्त हैं और भाभियां हैं, बहुएं हैं, माता हैं, जो भी कंफ्यूजन थे मैंने क्लियर करने की कोशिश की है। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो। आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा, आपको हेल्प करेगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.